नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Alok Industries के बारे में। गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं Alok Industries का जो फाइनेंशियल क्वार्टर है उसमें Alok Industries का रेवेन्यू में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बढ़ोतरी देखने को मिला है, करीब 96% के आसपास। और बाकी सब जो है नेट इनकम ये सब तो लॉस है, पर वो तो मेकअप हो जाएगी आने वाले क्वार्टर में। पर गाइज यहाँ पर जो रेवेन्यू में इंक्रीज हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कंपनी को बूस्टअप किया है, जिसके कारण लगातार अभी 5-5% के आसपास यहाँ पर अपसाइड देखने को मिला। गाइस वीडियो में एंड तक बने रहिए। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे चार्ट एनालाइज करके, उसके बाद इसमें Alok Industries में किस तरह का डिलीवरी हुआ है, डिलीवरी परसेंट कितना है NSE BSE हर चीज़ में। तो उससे पहले अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और एक लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरा मोटिवेशन और भी बढ़ते रहे। गाइस आप BSE के साइड में देख सकते हैं Alok Industries में कितना ज़्यादा डिलीवरी परसेंट है आज का दिन में, करीब 54% के आसपास। और इसमें ट्रेड भी काफ़ी ज़्यादा क्वान्टिटी पर हुआ है सिर्फ BSE का साइड पर। और इसका जो है सर्किट को अभी तक बदला नहीं है, 20% में ही है और अभी तक एक बार भी 20% के आसपास यहाँ पर सर्किट नहीं लगा है। पर उम्मीद करते हैं आने वाले दिन में हो सकता है 20% का सर्किट लग जाए अचानक से, चाहे वो कोई भी अच्छा खबर आए इंडस्ट्री की तरफ से। उसके बाद गाइज पिछले दो ट्रेडिंग सेशन में Alok Industries में गजब का इसमें अपसाइड देखने को मिला है करीब 6-6% का। और यहाँ पर आज का मार्केट में देख सकते हैं Alok Industries शानदार एक अप मूवमेंट दिखाया है और अभी भी इसमें बायर ऑर्डर जो है Alok Industries का लगा हुआ है इतना रुपया पर। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें Alok Industries का तो इसमें आप देख सकते हैं इसका वॉल्यूम में कितना ज़्यादा वॉल्यूम में ट्रेड हुआ है। और आपको BSE में भी दिखाया उसमें भी काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम में ट्रेड हो चुका है Alok Industries का। गाइस आप अगर इसको सोचें Alok Industries में तो हो सकता है कि आने वाले दिन में हम इसको 30 रुपीज़ पर बहुत कम समय में देख सकते हैं, क्योंकि जिस तरह मार्केट में आज रिस्पॉन्स दिया है Alok Industries को पिछले दो मार्केट पर, उस हिसाब से Alok Industries काफ़ी अच्छा काम किया है। और अगर आप यहाँ पर देखें तो Alok Industries के जैसे हम सपोर्ट बताए थे 18 रुपीज़ पर, और उनमें से काफ़ी सारे लोग कमेंट किए थे 18 रुपीज़ पर कि इसका नीचे जाएगा, लेकिन गाइस यहाँ पर जिस तरह सपोर्ट दिखा पहले एक साल से ये 18 रुपीज़ में ही ये रोटेट कर रहा है और 18 रुपीज़ इसका बहुत ही मजबूत सपोर्ट है। और अगर उसका नीचे जाता है तो प्रोमोटर का भी यहाँ पर लॉस होने का संभावना है। जो प्रोमोटर का भी यहाँ पर शेयर है ऊपर से मुकेश अंबानी का भी शेयर होल्डिंग करके रखा हुआ है। तो हम आपको बताएं थे कि 18 रुपीज़ के नीचे नहीं जाएगा, और अगर जाता है तो कंपनी में बहुत ही बड़ा नुकसान होगा, तभी इसमें हो सकता है जाने का चांसेस है। पर इसमें जिस तरह का रेवेन्यू इसमें बढ़ोतरी देखा उस हिसाब से Alok Industries ने हो सकता है कि आने वाले क्वार्टर में अपना और भी परफॉर्मेंस अच्छा दे। पर जिस तरह से हम आपको बताएं उस हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं 2.5 रुपये के आसपास इसमें फिर से अप मूवमेंट दिखा है। और ऐसे आने वाले दिन में हो सकता है सबसे पहले यहाँ पर 24 रुपया पर देखा, जैसे कि काफ़ी सारे लोग कमेंट करके बताए हैं कि 24 रुपया पर एवरेज क्या हुआ है। और रिजल्ट का एक दिन पहले जब बोला था शाम को ही अचानक से चेंज कर दिया रिजल्ट का डेट, उस दिन काफ़ी सारे लोग Alok Industries में 24 रुपये पर फंसा। तो हो सकता है कि आप में से काफ़ी सारे लोग सेल करके भी निकल गए हैं। तो बात यह है कि Alok Industries में अभी भी इसमें जल्दीबाजी दिखाना एक गलत काम होगा सबके लिए अगर आप यहाँ पर जल्दीबाजी दिखाते हैं तो। लेकिन गाइस यहाँ पर शॉर्ट टाइम का अगर आप टारगेट देखें Alok Industries का तो वो 30 रुपीज़ होने का काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि Alok Industries में परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा दे रहा है और अभी भी ये हो सकता है पीपी किट और सब कुछ जो भी बना रहा है Alok Industries कोरोना वायरस को लेकर जो भी वॉरियर के लिए जो इक्विपमेंट है वो सब, तो उससे हम कंपनी को बूस्टअप जरूर मिलेगा। और हम आपको पिछले वीडियो में जो वीडियो बना के बताए थे Alok Industries का जो भी इंटरेस्ट था लोन, वो लोन में करीब 7-8 हज़ार करोड़ रुपया का आसपास इसमें लोन वसूला है, मतलब लोन चुका दिया है बैंक को Alok Industries ने। तो लोन फ्री उसको करने के लिए भी टाइम लगेगा और हो सकता है जब एक बार अपर सर्किट लगे तो अपर सर्किट फिर से खुलने का बहुत ही ज़्यादा चांसेस होगा 100 के नीचे, क्योंकि ये कंपनी ऐसा है कि कभी भी इसमें अपर सर्किट लग सकता है, क्योंकि इसका काफ़ी ज़्यादा शेयर जो है प्रमोटर के पास ही है और पब्लिक के पास शेयर काफ़ी ज़्यादा कम है। अगर आप इसमें ट्रेडिंग सेशन में दिन में अगर देखें Alok Industries में तो बायर और सेलर में आप देखेंगे कि इसमें ज़्यादा इसमें शेयर का ट्रेडिंग नहीं होता है, बहुत ही कम शेयर का ट्रेडिंग होता है, जो पब्लिक के पास है वही ट्रेड होता है और बाकी सब जो कुछ भी है वो सब तो होल्ड करके रखा हुआ है। पर आज का मार्केट में इसमें 4.4 करोड़ के शेयर जो है हैंड टू हैंड एक्सचेंज हुआ है। और हो सकता है कि कोई बड़ा पार्टी यहाँ पर इंटरेस्ट दिखाया है Alok Industries में। गाइस आप ट्रेडिंग व्यू के .com के साइट पर देख सकते हैं Alok Industries का चार्ट। इस चार्ट में अगर देखें तो यहाँ पर Alok Industries में हम आपको बताए थे कि Alok Industries 18 रुपीज़ का नीचे जाने का चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम है, इसका नीचे नहीं जाएगा चाहे Alok Industries में कुछ भी हो जाए, क्योंकि इसके पास प्रमोटर के पास काफ़ी ज़्यादा शेयर है, उसके साथ साथ यहाँ पर मुकेश अंबानी का भी शेयर है, तो वो नहीं चाहेगा इसका रेट को ज़्यादा नीचे ले जाने के लिए। हो सकता है पैनिक क्रिएट करने के लिए 24 से 18 रुपीज़ ले जा सकता है, जिसमें कि जो लोग यहाँ पर बेचारे इन्वेस्टर जो खरीदेंगे वो फिर से यहाँ पर सेल कर देंगे, तो उससे जो है कंपनी को ही फ़ायदा काफ़ी ज़्यादा होगा उसका शेयर से, जो कि कम रेट में खरीद सकता है। पर गाइस अगर आप यहाँ पर देखें तो इस जगह पर देख सकते हैं Alok Industries जिस तरह का परफॉर्मेंस दिखाया है पहले दो क्वार्टर में पिछले, उसमें यहाँ पर वॉल्यूम में देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर शेयर जो है सेल बाई किया है और इस जगह पर भी पहले बाई किया था। इसी तरह का एक था जहाँ पर कि 24 रुपये गया था रिजल्ट से पहले, उसका अचानक से यहाँ पर कंसोलिडेट किया है और कंसोलिडेट करने के बाद यहाँ पर फिर से कैंडल स्टिक का जो है बुलिश कैंडल स्टिक लगातार दो बुलिश कैंडल स्टिक देखने को मिला है और आज का मार्केट में काफ़ी इसमें ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया था। ऐसे लग रहा था कि 22 रुपीज़ टच कर जाएगा, पर ऐसा तो हुआ नहीं, क्योंकि शॉर्टर लोग इसमें काफ़ी सारे लोग जो बाई किए तो वो सेल करके बाद में निकल गए हैं और फिर से बाद में सेल करके फिर बाई किए। अगर गाइस आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका वॉल्यूम Alok Industries का किससे किस तरह का परफॉर्मेंस दिया है पिछले एक साल में। इस जगह पर यहाँ पर यह समझना है कि जैसे कि यहाँ पर रेड है जो वो सेल किया है और इस जो बाई है वो ग्रीन का है। अगर आप यहाँ पर देखें तो बायर का ही यहाँ पर ज़्यादा बड़ा बड़ा वॉल्यूम है, क्योंकि यहाँ पर बाइंग ही हुआ है और ये सारे के सारे लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट किया है Alok Industries में। अगर आप 1 वीक का इसका चार्ट देखें तो 1 मंथ या फिर 1 वीक में भी आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ समझ में आएगा Alok Industries में।
जैसे कि Alok Industries अचानक से एक बार इसमें 64 रुपीज़ गया था, उसके बाद फिर से इसमें डाउन दिखा है। और इस जगह पर अगर आप देखें तो हम आपको दिखा सकते हैं यहाँ पर कि ये जो सपोर्ट है ना, ये सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। ये सपोर्ट कुछ भी हो जाए नहीं टूटेगा, जो कि 18 रुपया पर है और इसका नीचे आएगा भी नहीं। हो सकता है इसमें और 6 महीना इसी में रोटेशन करे, इसी में कंसोलिडेट करे, कंसोलिडेट दिखाए, पर गाइस इसका नीचे नहीं आने वाला है। ये तो हम कंफर्म के साथ आपको कह सकते हैं, क्योंकि Alok Industries में अभी परफॉर्मेंस इतना सुधर गया है कि इसमें रेवेन्यू भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है और रेवेन्यू के कारण कंपनी में हो सकता है आने वाले क्वार्टर में एक अच्छा रिजल्ट दे, जिससे कि Alok Industries में एक हम लोग शानदार मूवमेंट देख सकते हैं। क्योंकि Alok Industries अभी जो कोविड-19 के लिए वॉरियर जो कुछ भी इक्विपमेंट बना रहा है वो तो यूज हो रहा है, तो अपर सर्किट अगर लगा तो इसी तरह के बाद यहाँ पर देख सकते हैं इसमें अपर सर्किट लगा था जो कि करीब 3 गुना रिटर्न दिया था इसमें, 3 गुना से अधिक। तो यहाँ पर जो है इस जगह पर भी हो सकता है आप ऐसा सर्किट लगे कि इसका भी ऊपर चल जाए। काफ़ी सारे लोगों के यहाँ पर सुझाव है कि Alok Industries को अगर आप बाय करते हैं तो लॉन्ग टाइम के लिए करिए, नहीं तो आप इसको बाय मत करिए, नहीं तो आप यहाँ पर सिर्फ लॉस ही करेंगे, क्योंकि ये पैनिक क्रिएट करने वाला शेयर है, यहाँ पर सिर्फ पैनिक क्रिएट करने के लिए जा रहा है। पर गाइज यहाँ पर Alok Industries में जिस तरह का भी म्यूचुअल फंड और इंडिविजुअल इन्वेस्टर यहाँ पर जो इंटरेस्ट दिखा रहा है, उस हिसाब से Alok Industries में हो सकता है कि अचानक से एक अप मूवमेंट दिखेगा। पर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू से Alok Industries का शॉर्ट टाइम target 30 रुपीज़ का ही हो सकता है, क्योंकि Alok Industries का जो परफॉर्मेंस है अब आने वाले क्वार्टर में ही दिखेगा और इसने तो अपना लोन भी काफ़ी ज़्यादा पे किया है, जिससे कि Alok Industries में एक शानदार मूवमेंट देखने को मिल सकता है। पर आप यहाँ पर कमेंट करके हमको ज़रूर बताइए कि आपका अभी तक जो इस बार के क्वार्टर के बाद आपके पास अभी कितना शेयर बचा हुआ है Alok Industries का, हम ताकि ये पता लगा सके कि कितना कोई Alok Industries में कितना ज़्यादा शेयर लेके रखा हुआ है, ताकि आने वाले दिनों में हम जब वीडियो बनाएं तो आपको भी लेकर वीडियो बना सकें। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगर आप अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। I hope you like this video. Thank you.